नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और मेरे चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए हिंदी विषय का लेसन प्लान लेकर के आया हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहता हूं दोस्तों कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा दोस्तों, और यदि मेरे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। सर्वप्रथम ऊपर आप पाठ योजना संख्या लिख देंगे, नीचे विद्यालय का नाम लिख देंगे जिस विद्यालय में आप शिक्षण कार्य के लिए गए हैं। फिर उसके बाद आप पांच कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, चक्र, अवधि। आप इनको भर देंगे। दिनांक के नीचे उस तिथि को अंकित कीजिए करेंगे जिस तिथि में आप शिक्षण कार्य कर रहे हैं, जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं कक्षा के नीचे, जिस विषय को पढ़ा रहे हैं विषय के नीचे, जो पीरियड होगा उसको आप यहाँ लिख देंगे, जो समय होगा आप यहाँ लिख देंगे। दोस्तों इसके बाद प्रकरण लिखा जाएगा। प्रकरण है हमारा जिसके हम मामा हैं, ये हिंदी विषय के अंतर्गत जिसके हम मामा हैं, यही हमारा प्रकरण है। और दोस्तों इसके बाद सामान्य उद्देश्य, प्रकरण के बाद आएगा दोस्तों सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में क्या रहेगा दोस्तों? नंबर एक, बच्चों में हिंदी विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर दो, बच्चों को कल्पना शक्ति का अवसर प्रदान करना। नंबर तीन, बच्चों को धारा प्रवाह गति तथा शुद्ध उच्चारण के साथ कहानी पढ़ना सिखाना। नंबर चार, बच्चों को हिंदी कहानी के माध्यम से उनका मानसिक विकास करना। इसके बाद नंबर पाँच, बच्चों को हिंदी कहानी के माध्यम से उनका चारित्रिक विकास करना। सामान्य उद्देश्य के बाद दोस्तों आएगा विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य में देखिए क्या रहेगा। नंबर एक, इस व्यंग के माध्यम से बच्चे भारतीय नेताओं के मनोभावों को समझ सकेंगे। नंबर दो, इस पाठ को पढ़कर बच्चे एक जागरूक वोटर बनेंगे। नंबर तीन, बच्चों के अंदर भारतीय राजनीति की समझ उत्पन्न होगी। नंबर चार, बच्चे जब वोटर हो जाएंगे तब वे ऐसे उम्मीदवार का चयन करेंगे जो कि देश हित में कार्य करने वाला होगा। विशिष्ट उद्देश्य के बाद दोस्तों आएगा आपका शिक्षण विधि। शिक्षण विधि में देखिए हमारा प्रश्नोत्तर विधि है और व्याख्यान विधि है। फिर उसके बाद सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के झंडे का चित्र और उन पार्टियों से जुड़े राजनेताओं का चित्र तथा अन्य कक्षा उपयोगी वस्तुएं। सहायक सामग्री के बाद दोस्तों पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में है बच्चे अपने रक्त संबंध से जुड़े रिश्तों को जानते हैं तथा उन, उसकी सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान के बाद दोस्तों प्रस्तावना। प्रस्तावना में आप तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। यहाँ पहला प्रश्न करेंगे बच्चे से कि तुम्हारे घर में कौन कौन लोग रहते हैं, तो छात्र बताएंगे माता पिता, बाबा, दाद, दादी, बुआ, चाचा आदि। फिर अगला प्रश्न यहीं से बना लेंगे कि तुम्हारी माता के पिता तुम्हारे क्या लगेंगे, तो छात्र बताएंगे नाना। फिर अगला प्रश्न यहाँ बनाएंगे तुम्हारे नाना की पत्नी तुम्हारी क्या लगेंगी, छात्र बताएंगे नानी। फिर अगला प्रश्न बना लेंगे ना, नानी का पुत्र क्या लगेगा, छात्र बताएंगे मामा। फिर अगला प्रश्न यहाँ से बना लेंगे कि तुम्हारे मामा के मामा तुम्हारे क्या लगेंगे, छात्र मौन हो जाएंगे, यही हमारा समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। इसके बाद हम उद्देश्य कथन, उद्देश्य कथन में कहेंगे बच्चों आज हम लोग एक हिंदी व्यंग जिसका शीर्षक है जिसके हम मामा हैं का रसास्वादन करेंगे। इसके लेखक शरद जोशी हैं। इसके बाद दोस्तों प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में हम पाठ को दो अनुमतियों में बांट सकते हैं। पाठ बड़ा है लेकिन यह पाठ छोटा था, इसलिए एक ही अनुमित में हम इसको पढ़ाएंगे दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, प्रारंभ का एक दो शब्द ले लेंगे और अंतिम का एक दो शब्द ले लेंगे। एक सज्जन खड़े बीत जाते हैं। उसके बाद आदर्श वाचन, आदर्श वाचन व्यंग का आदर्श वाचन छात्राध्यापक करेंगे। अनुकरण वाचन, व्यंग का अनुकरण वाचन कतिपय छात्रों द्वारा करवाया जाएगा। अब इसके बाद देखिए दोस्तों, अब इसके बाद देखिए दोस्तों है काठिन्य निवारण। काठिन्य निवारण में आप दो कॉलम बना लेंगे, शब्द और अर्थ। शब्द में देखिए कठिन शब्दों को लिख करके उसका अर्थ आप लिखेंगे अर्थ में। तो जैसे एमपी, एमपी क्या है? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी सांसद। शख्स क्या है? व्यक्ति। नजर का अर्थ क्या है? दृष्टि। इसके बाद दोस्तों आप दो कॉलम बनाएंगे, छात्राध्यापक कथन और छात्र कथन। इसमें आप बच्चों से पाठ से संबंधित प्रश्न पूछेंगे, बच्चे अपने भाषा में या कुछ जो समझ में आया आएगा उनको जवाब देंगे, लेकिन आप स्पष्टीकरण के द्वारा पूरा बात आप बताएंगे व्याख्या के द्वारा। तो यहाँ प्रश्न देखिए है, जब सज्जन व्यक्ति वाराणसी स्टेशन पर पहुंचे तब एक लड़का क्या कहते हुए उनके पास आया? छात्र बताएंगे मामा जी मामा जी। अब अगला प्रश्न, सज्जन व्यक्ति उससे क्या बोले? छात्र बताएंगे तुम कौन। फिर अगला प्रश्न, सज्जन व्यक्ति उसको क्यों नहीं पहचाने? छात्र मौन हो जाएंगे। अब व्याख्या में आप बताएंगे पूरा। एक सज्जन व्यक्ति जैसे ही वाराणसी स्टेशन पर पहुंचे तभी एक लड़का उनके पास मामा जी मामा जी कहते हुए आया। सज्जन व्यक्ति उससे बोले तुम कौन हो? तो वह बोला मैं मुन्ना हूं, आपका भांजा। सज्जन व्यक्ति नहीं समझ सके कि वह कौन है, फिर भी बोले तुम यहां कैसे? तो मुन्ना बोला आजकल मैं यहीं रहता हूं। अगला प्रश्न, मामा जी ने क्या सोचा? सोचा कि चलो कोई साथ तो मिला। अगला प्रश्न, मामा जी ने मुन्ना से क्या पूछा? छात्र मौन हो जाएंगे, अब व्याख्या में बताएंगे। बिना पहचाने ही वह सज्जन व्यक्ति उसके साथ वाराणसी घूमने लगे, कभी इस मंदिर कभी उस मंदिर, फिर पहुंचे गंगा घाट और मुन्ना से बोले मुन्ना नहा लूं? तो मुन्ना ने बोला अवश्य नहा लीजिए, यह कैसे हो सकता है कि वाराणसी आए और नहाए नहीं। फिर क्या था, वह सज्जन व्यक्ति नदी में उतरे, डुबकी लगाई, हर हर गंगे, बाहर निकले तो सामान गायब, कपड़े गायब, मुन्ना भी गायब। वह सज्जन व्यक्ति तौलिया लपेटे खड़े रह गए। अगला प्रश्न, यह व्यंग किस पर लिखा गया है? भारतीय वोटर तथा राजनेताओं पर। अगला प्रश्न, चुनाव के समय क्या होता है? छात्र मौन हो जाएंगे, अब व्याख्या में बताएंगे। लेखक कहता है कि भारतीय नागरिक और भारतीय वोटर के नाते हमारी यही स्थिति है, जब चुनाव आता है तो यही नेतागण हमारे पैरों पर अर्थात वोटर के पैरों पर गिरकर वोट मांगते हैं, लेकिन जब जीत जाते हैं तो उनका दर्शन दुर्लभ हो जाता है, उनसे मिलना तक संभव नहीं हो पाता है। भारतीय वोटर उस सज्जन की भांति ठगे महसूस करने लगते हैं और इधर उधर यही कहते दिखते हैं, अरे भाई आपने उनको कहीं देखा है जिसके हम वोटर हैं, जिसके हम मामा हैं। अब इसके बाद दोस्तों बोध प्रश्न। बोध प्रश्न देखिए, नंबर एक, सज्जन व्यक्ति से कौन मिला था। दूसरा प्रश्न है, सज्जन व्यक्ति किस घटना के शिकार हुए। नंबर तीन, चुनाव के समय राजनेता क्या कहते हैं, क्या करते हैं। इसके बाद मौन वाचन, छात्राध्यापक छात्रों से मौन वाचन करवाएंगे। फिर मूल्यांकन प्रश्न। मूल्यांकन प्रश्न में भारतीय नागरिक और भारतीय वोटर के नाते हमारी कैसी स्थिति है। नंबर दूसरा प्रश्न, व्यंग्य में मामा जी और मुन्ना किसके किसके लिए प्रयोग किए गए हैं। नंबर तीन, वाक्य शुद्ध कीजिए। क है वही जिसके मामा है हम, ख है पहुंचे वाराणसी सज्जन एक। श्यामपट्ट कार्य, छात्राध्यापक छात्रों से श्यामपट्ट कार्य कॉपी में उतारने के लिए कहेंगे। निरीक्षण कार्य, छात्राध्यापक छात्रों की कॉपियों का निरीक्षण करेंगे जब वह जब वे सब श्यामपट्ट कार्य उतार रहे होंगे। गृह कार्य, क्यों साहब वह कहीं आपको नजर आया, इस वाक्य से लेखक का क्या आशय है। नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, फिर हस्ताक्षर छात्राध्यापक। इसी के साथ दोस्तों ये लेसन प्लान समाप्त होता है। दोस्तों लेसन प्लान यदि अच्छा लगा होगा दोस्तों तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा दोस्तों, और चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों। धन्यवाद।